नमस्कार दोस्तों, MPOnline CSC business training के इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है और आज के वीडियो में बात करने वाले हैं वोटर कार्ड के बारे में। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो, एक ये जानकारी एनवीएसपी की तरफ से, यानी कि जो अपना भारत निर्वाचन आयोग है उसकी तरफ से जारी की गई है। अब आवेदन करने के लिए जो नया वोटर कार्ड बनाना चाहते हैं उनके लिए चार मौके उनको मिलने वाले हैं। अगर आपकी एज अभी 18 की नहीं हुई है, 18 की नहीं हुई का मतलब आप 17 साल में चल रहे हैं और 1 जनवरी तक आप 18 के हो जाएंगे, 1 अप्रैल तक आप 18 के हो जाएंगे, 1 जुलाई तक आप 18 के हो जाएंगे या 1 अक्टूबर तक आप 18 के हो जाएंगे। ठीक है, मतलब अभी जैसे चल रहा है जुलाई, तो अक्टूबर के महीने के पहले अगर आप अगस्त में 18 के हो जाते हैं या सितंबर में 18 के हो जाते हैं तो भी आप अभी नए वोटर कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं, यानी कि 18 साल कंप्लीट होने के पहले भी आप आवेदन कर पाएंगे। आवेदन करने के लिए आपको भरना होगा फॉर्म नंबर 6, फॉर्म नंबर 6 आपको भरना होगा। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि ये फॉर्म नंबर 6 आप ऑनलाइन खुद से कैसे भर पाएंगे। तो ये जानकारी तो आपको समझ में आ गई कि भाई अगर आप 18 साल के होने वाले हैं अक्टूबर में, अक्टूबर 1 अक्टूबर के पहले या 1 अक्टूबर को ही आपका जन्मदिन है मान लो, तो आप अभी भी जो है वोटर कार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं। अभी आवेदन कैसे करना है, इसके लिए गूगल पे जाकर टाइप कर लें एनवीएसपी। यहाँ पर एनवीएसपी की ऑफिशियल वेबसाइट पे अपन पहुंच जाते हैं सबसे पहले। यहाँ जाने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन बटन पे क्लिक करने के बाद आप अपने यूजर नेम और पासवर्ड से इसको लॉगिन कर लेंगे। अगर आपने अभी तक लॉगिन नहीं किया, यानी कि आपने साइन अप नहीं किया, आईडी नहीं बनाई है इसकी, तो नीचे एक रजिस्टर की बटन दी है, यहाँ पे जाना। यहाँ पर जाकर सिंपल आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और ओटीपी के माध्यम से वेरीफाई करके आप यहाँ पर अपना एक अकाउंट क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर यूजर नेम और नीचे पासवर्ड डाल के ये जो कैप्चा दिया है ये कैप्चा फिलअप करके, ये कैप्चा भर के इसको लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। यहां पर जाने के बाद लेफ्ट में आपको दिख रहा है register as a new elector voter, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अलग अलग फॉर्म दिखाई देने लगे हैं, form six, form six A, form six B, form seven और फॉर्म एट। ठीक है, ये जो पांच प्रकार के फॉर्म है इन सब का होता क्या है यहाँ पर जानकारी दी है। फॉर्म सिक्स हमको भरना है न्यू एप्लीकेशन, यानी कि नए मतदाता के रूप में आवेदन करने के लिए। तो फॉर्म सिक्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पर आपके सामने एक फॉर्म ओपन होकर आ गया है। आपको केवल और केवल ये जो फॉर्म आपके सामने दिखाई दे रहा है इस फॉर्म को कंप्लीट करना है।
यहाँ पर आपको अटैच करना है डॉक्यूमेंट और ये सारी चीज़ें करने के बाद ये फॉर्म आपका यहाँ से प्रीव्यू और सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ से आप खुद से भी इस फॉर्म को भर सकते हैं जो नए वोटर कार्ड के लिए आवेदन करना चाहते हैं। इसके लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, आपको सबसे पहले आपका स्टेट सेलेक्ट करना है, देन डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, देन जो भी आपका असेंबली लगती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपका नाम, surname, name of relative of applicant, surname of relative of applicant, type of relation, mobile number, email ID, gender of applicant. तो ये बहुत सिंपल सिंपल चीज़ें हैं। डेट ऑफ बर्थ आपको करना है, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ के लिए एक ऐसा प्रूफ आपको कुछ अपलोड करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट, आधार कार्ड आप कर सकते हैं। प्रेजेंट ऑर्डिनरी एड्रेस जो है वो आपको भरना है। फिर एड्रेस प्रूफ के लिए भी आपको यहाँ पर एक फाइल अटैच करनी है और इसमें आप यहाँ पर अटैच करने के लिए इंडियन पासपोर्ट, आधार कार्ड, बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर दिए गए, इसमें से कोई भी एक ऑप्शन आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। फिर आपको अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है यहाँ पर। किसी प्रकार का अगर आपका डिसेबिलिटी है वो आपको सिलेक्ट करना नहीं है तो उसको छोड़ देंगे। इस प्रकार से ये सिंपल सा एक फॉर्म है, इसको कंप्लीट आपको फिलअप करना है और फिलअप करके इसको सबमिट कर देना है। तो यदि आप भी एक नया वोटर कार्ड आवेदन करने वाले हैं या करना चाहते हैं तो ये फॉर्म सिक्स है, ये कैसे ओपन होगा आज के वीडियो में मैंने आपको बताया। इसको भरकर इसको आप सबमिट कर दें और ये जानकारी जो है आपके बीएलओ के पास जाएगी और बीएलओ के माध्यम से उसको वेरीफाई किया जाएगा। उसके बाद आप अपना वोटर कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।